हेलो, आज हम फिर से एक उसी टॉपिक को कैरी ऑन करते हैं और हम पढ़ रहे थे एबीओ ग्रुप्स और एबीओ ग्रुप्स के अंतर्गत हमने पढ़ा था पार्ट नंबर टू। आज हम पार्ट नंबर तीन पढ़ने वाले हैं। ABO blood जो ग्रुप हैं उनका पार्ट नंबर तीन पढ़ने वाले हैं, यानी जो रुधिर वर्गों के हम पढ़ रहे थे। आज हम पढ़ेंगे ब्लड ट्रांसमिशन ट्रांसफ्यूजन्स जो होते हैं उसके संभावित जो परिणाम होते हैं उसको देखते हैं कि ब्लड जो ट्रांसफ़र है, ब्लड ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र अगर किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाए या उस उसके एनीमिक कंडीशन हो जाए या उसके किसी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़े तो ब्लड की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि ब्लड लॉस हो जाता है, तो उस ब्लड की पूर्ति हम किसी अन्य व्यक्ति से लेकर के करते हैं। तो एक व्यक्ति से ब्लड लेकर के दूसरे व्यक्ति को ब्लड उपलब्ध करवाने की जो प्रक्रिया है वो रक्त स्थानांतरण या रक्त संचरण कहलाती है। तो आज हम देखेंगे कि किस व्यक्ति को ब्लड दिया जा सकता है और किससे लिया जा सकता है और उसके उनको क्या मैच करना ज़रूरी होता है उनके ब्लड ग्रुप को, और उसमें हम किस चीज़ को मैच करें, तो इस चीज़ को हम देखेंगे। तो देखिए, हम आज हम देखते हैं इसमें ब्लड ट्रांसफ़र में कि एक फिर से मुझे एक तो ब्लड ट्रांसफ़र में ये देखना पड़ेगा हमें कि रक्त संचरण के संभावित प्रभाव कौन-कौन से होते हैं। तो इसके लिए देखिए हम एक फिर से एक टेबल का निर्माण करते हैं। एक तरफ हम लिखते हैं ब्लड ग्रुप, शॉर्ट में मैंने लिखा है, और ये किसको दे सकता है, can be given, can be given to किसको दे सकता है, can receive blood from, can receive blood from, और इसका जीनोटाइप साथ में देखते हैं हम, जीनोटाइप क्या होगा और जीनोटाइप से हम इनहेरिटेंस को समझने का प्रयास करेंगे।
तो देखिए, हमने एक टेबल बनाने का प्रयास किया है और जो टेबल बनी है हमारी उसमें हमने तीन कॉलम डाले हैं। एक तो किसको दे सकता है और किससे ले सकता है और उसका जीनोटाइप क्या है और ब्लड ग्रुप क्या है उसका, तो ये हम देख रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहला मैं ब्लड ग्रुप लेता हूँ, ओ ब्लड ग्रुप ही ले लेता हूँ मैं। सबसे पहले हमने ब्लड ग्रुप लिया ओ। ओ ब्लड ग्रुप जो है इसके ऊपर किसी भी तरह का जो है एंटीजन नहीं होता। पहली बात आपको समझ में आ जानी चाहिए कि इस पर कोई एंटीजन नहीं, कोई एंटीजन नहीं होता, यह हमें पता है। अब कोई एंटीजन नहीं है तो इसका मतलब ये किसको दे सकता है? अरे भाई, जब इसकी आरबीसी पे कोई एंटीजन ही नहीं है तो जिस व्यक्ति को दिया जाएगा उसके ब्लड प्लाज्मा में जो एंटीबॉडी होगी वो रिएक्शन किससे करेगी? वो तो रिएक्शन करती है एंटीजन से, और एंटीजन इसके पास है नहीं, तो ये किसको दे सकता है? ये दे सकता है ओ को दे सकता है, ये दे सकता है ए को, ये दे सकता है बी को, and A B, and A B. ये क्या हुआ? ये हुआ सभी प्रकार के व्यक्तियों को जिनका कोई भी ब्लड ग्रुप हो उन सबको ओ वाला व्यक्ति दे सकता है। क्यों दे सकता है? क्योंकि जब इसको दिया जाएगा तो इसकी आरबीसी के ऊपर तो कोई एंटीजन है ही नहीं, तो एंटीजन नहीं है तो लेने वाले व्यक्ति की एंटीबॉडी इससे रिएक्शन, इसकी आरबीसी से रिएक्शन कर ही नहीं पाएगी, उनकी क्लम्पिंग कर नहीं पाएगी, इसलिए। अच्छा, ये ले किससे सकता है? तो ओ वाला व्यक्ति उसी से ले सकता है जिसके ब्लड ग्रुप के अंदर जो आरबीसी है उस आरबीसी की सतह पर कोई एंटीजन ना हो तो उससे ये लेगा। और आरबीसी की सतह पर एंटीजन किसमें नहीं मिलता? केवल ओ में नहीं मिलता, तो ओ वाला ओ से ही लेगा। अच्छा, इसका जीनोटाइप देखें तो इसको जो इम्यूनोग्लोबिन्स जो हैं कंट्रोल करती है उसका जीनोटाइप आई जीरो आई जीरो यानी आई ओ आई ओ या एल ओ एल ओ कैसे भी हम लिख सकते हैं। तो ये इसका जीनोटाइप हो गया। तो पहला ब्लड ग्रुप हमने देखा, पहला ब्लड ग्रुप आपने देख लिया ओ वाला, और इसमें ये देखा कि वो चारों प्रकार के व्यक्तियों को, चारों ब्लड ग्रुप टाइप के व्यक्तियों को ब्लड दे सकता है, बशर्ते लेने का काम जो है वो केवल ओ से करेगा, क्योंकि ओ के पास किसी भी तरह की एंटीजन नहीं होती।
उसके आरबीसी की सतह पर। इसलिए अब हम बात करते हैं ए ब्लड ग्रुप की। किसकी बात करते हैं? ए ब्लड ग्रुप की। ए ब्लड ग्रुप जैसे ही आप आ, समझोगे तो पिछला वीडियो याद कीजिए जिसमें मैंने बताया था ए वाले व्यक्ति के ब्लड जो सेल्स है आरबीसी उसकी सतह पर ए एंटीजन होता है। तो ए एंटीजन वाला आ, जो ब्लड है वो किसको दे सकता है? ये दे सकता है, एक तो ए को दे सकता है जिसके पास ए एंटीजन है, और एक दे सकता है ये ए बी को, क्योंकि वहाँ बी ए एंटीजन है, तो A antigen already A B वाले के पास है, तो इसलिए वो आराम से दे सकता है। लेकिन लेकिन ये ले किससे सकता है? ओ वाला, यानी एक तो ओ, ओ से ले लेगा क्योंकि उसके पास तो एंटीजन है ही नहीं, तो ये आराम से ले सकता है। एक ए से लेगा क्योंकि ए के व्यक्ति के पास में A B antigen, sorry A वाले ब्लड ग्रुप के व्यक्ति के जो आरबीसी होगी उस पर ए एंटीजन होगा और लेने वाला भी ए एंटीजन वाला ही है, तो उन दोनों का ब्लड मैच हो जाएगा, इसलिए ले सकता है। लेकिन यहाँ बात आती है दे तो सकता है ए बी से, लेकिन ए बी से क्या ए वाला ले सकता है? नहीं ले सकता है। क्यों नहीं ले सकता है? क्योंकि जो ए बी वाला व्यक्ति होगा उसके पास तो उसकी आरबीसी जब आएगी तो उसके ऊपर तो दोनों प्रकार के एंटीजन है, ए और बी, जबकि इसके पास ए एंटीजन है, इसलिए क्लम्पिंग हो जाएगी, एंटीबॉडी रिएक्शन कर जाएगी बी के प्रति, तो ये केवल इनसे ले सकेगा। अगर हम इनका जीनोटाइप की बात करें तो ये आई ए और आई ए हो सकता है, या एक और जीनोटाइप इसका बनता है आई ए और आई ओ, ये जीनोटाइप इसका बनेगा। तो ये हमारा ब्लड ग्रुप नंबर टू हो गया। अब हम ब्लड ग्रुप नंबर थ्री पढ़ते हैं, और जो ब्लड ग्रुप नंबर थ्री है उस थ्री को समझने के लिए आपको चलना पड़ेगा अगले ब्लड ग्रुप के पास। और अगला ब्लड ग्रुप जो हमारा है वो कौन सा है? बी ब्लड ग्रुप है। कौन सा है? बी ब्लड ग्रुप। और बी ब्लड ग्रुप किसको देगा? अरे भाई बी वाला बी को तो देगा ही देगा, और साथ में ए बी को भी दे देगा। क्यों दे देगा? क्योंकि ए बी वाले व्यक्ति को देगा तो इसकी ब्लड यानी जो आरबीसी के सरफेस है उस पर तो बी एंटीजन होगा और बी उसके पास है, तो इन दोनों को दे सकता है। लेकिन लेगा किससे? अरे ओ से तो ले ही लेगा, क्योंकि ओ तो सबको देता है, उसके पास कोई एंटीजन नहीं है। क्या ये ए बी को ए बी से ले सकता है? नहीं ले सकता, क्योंकि ए बी का लेगा तो उसकी आरबीसी पर ए एंटीजन भी आ जाएगा, जबकि इसके पास तो है ही नहीं, तो क्लम्पिंग हो जाएगी। इसलिए ये सिर्फ बी से ही लेगा। तो दो जनों से ये ले सकता है और दो को ये दे सकता है।
अगर इसका जीनोटाइप देखें तो इसका जीनोटाइप आई बी आई बी बनता है और एक कंडीशन ये भी हो सकती है कि आई बी जो है उसके साथ में आई ओ वाली जो है सिचुएशन मिले, तो दो प्रकार की यहाँ आप देख सकते हैं। अब हमारा जो अंतिम ब्लड ग्रुप है, अंतिम ब्लड ग्रुप बच गया, वो कौन सा बच गया भाई? अंतिम ब्लड ग्रुप हमारा बच गया आपका ए बी ब्लड ग्रुप। कौन सा बच गया? ए बी ब्लड ग्रुप बच गया। और ए बी ब्लड ग्रुप जो है किसको दे सकता है? तो ए बी ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति की आरबीसी की सरफेस पर ए और बी दोनों प्रकार के एंटीजन होंगे और दोनों प्रकार के एंटीजन जिस व्यक्ति में होंगे उसी को देगा, और जिस व्यक्ति की आरबीसी की सरफेस पर दोनों एंटीजन मिलेंगे वो तो ए बी ब्लड ग्रुप वाला ही होगा, तो ए बी वाला केवल ए बी को ही दे सकता है। अच्छा, ये लेगा किससे? अरे भाई इसके पास तो कोई एंटीबॉडी है ही नहीं, एंटीबॉडी नहीं है तो आने वाला जो ब्लड है उस पर कौन सी एंटीजन है उसका प्रभाव ही नहीं पड़ेगा इस पे, तो ये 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 सबसे ले लेगा, सबसे ले लेगा, ओ से भी ले लेगा, ए से भी ले लेगा, बी से भी ले लेगा, ए बी से भी ले लेगा, क्योंकि इनकी सरफेस के ऊपर जो भी एंटीजन होगा उससे रिएक्शन के लिए जो एंटीबॉडी होनी चाहिए वो ए बी ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति के ब्लड प्लाज्मा में एंटीबॉडी है ही नहीं, तो वो रिएक्शन नहीं करेगी, तो ये सबसे ले लेगा। अच्छा, ए बी वाले व्यक्ति की अगर हम देखें जो जीनोटाइप, तो वो मिलेगी आई ए आई बी टाइप की। तो कुल मिलाकर के मल्टीपल एलील का यहाँ एग्जाम्पल बनता है ब्लड ग्रुप की वंशागति में, और मल्टीपल एलील्स में देखिए इनके कुल मिलाकर के कितने तरह के जीनोटाइप बन गए। तो यहाँ कुल मिलाकर के आप देख रहे हैं जीनोटाइप नंबर वन और जीनोटाइप नंबर टू और genotype number three, genotype number four, genotype number five और जीनोटाइप नंबर सिक्स। तो छह प्रकार के जीनोटाइप हमें ब्लड ग्रुप की इनहेरिटेंस में देखने को मिलते हैं। अब हम क्या करते हैं, ये ब्लड ट्रांसफ़र वाली टेबल को अच्छे से लर्न करते हैं, इसे लर्न करके और इसके जीनोटाइप को याद रखते हैं। इस पूरी टेबल को देखने पर हमें दो चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो रही है। कौन-कौन सी चीज़ें क्लियर हो रही है भाई? तो वो चीज़ जो क्लियर हो रही है उसको आप देखिए, मैं सर्किल में लेता हूँ। एक चीज़ तो ये क्लियर हो रही है यहाँ पर, ओ ब्लड ग्रुप सबको दे सकता है, सबको दे सकता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल, यूनिवर्सल डोनर। ये चीज क्लियर हो गई। एक तो यूनिवर्सल, यूनिवर्सल डोनर, क्योंकि ये सबको दे रहा है। और दूसरी चीज देखिए आप, जहां सबसे ज्यादा भरा हुआ है ये वाला स्थान और ये वाला स्थान है, इसमें मैंने लिखा है कि ए बी ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति सबसे ले सकता है, जितने भी ब्लड ग्रुप होते हैं चार के चार, इसलिए इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल रेसिपिएंट, रेसिपिएंट। और यूनिवर्सल रेसिपिएंट का मतलब होता है सार्वभौमिक ग्राही, सार्वत्रिक ग्राही, यानी सबसे लेने वाला। तो ए बी ब्लड ग्रुप को हम सार्वत्रिक ग्राही कहते हैं, और जबकि ये जो ओ ब्लड ग्रुप है इसको हम यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। तो इस टेबल को देख करके आप कौन व्यक्ति किससे लेगा और किसको ब्लड देगा और कौन-कौन से उसके जीनोटाइप होते हैं, मल्टीपल एलिल, एलिल जो आप पढ़ते हो जेनेटिक्स में, उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है वो ह्यूमन ब्लड ग्रुप में देखने को मिलता है। तो आप इस टेबल को अच्छे से देखिए और समझिए और अपनी स्टडी को कैरी ऑन रखिए। तब अगले वीडियो तक आप सबका शुक्रिया।